हाल चाल है भाई लोगों तो आ चुके हैं एक और नए GAMEPLAY वीडियो पे। और आज के GAMEPLAY वीडियो में भाई उतरा था मैं Lipoka, और Lipoka में लिटरली पाँच से छः स्क्वाडें उतरी थी, वरना Lipoka इतनी स्क्वाडें कभी नहीं उतरती है। और जब भी मैंने GAMEPLAY Lipoka में बनाया, बस ज़्यादा से ज़्यादा दो से तीन स्क्वाडें उतरती थी, इससे ज़्यादा स्क्वाडें बिल्कुल नहीं उतरती थी। और भाई आज के GAMEPLAY में भाई छः से सात स्क्वाडें उतरी है, तो देखना है कि भाई आज के GAMEPLAY में मैं Lipoka में सर्वाइव कर पाता हूँ या फिर नहीं। और आज के GAMEPLAY में ये बताओ कि भाई किस किसने pubg mobile का अपडेट जो है गॉडजिला वर्सेस किंग कॉन्ग अभी तक नहीं करा है मेरे तरह, तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताना कि किसने अभी तक अपडेट नहीं करा है। और इतने में एक बंदा मेरे हत्थे चढ़ जाता है बिना गन के, और दो सेकंड पहले मैं इसके पीछे बिना गन के क्यों दौड़ा था मेरे समझ में बिल्कुल नहीं आता, जबकि मेरे पास गन थी। और इसे भगा के मैं काफ़ी ईजिली मार देता हूँ। और दोबारा मैं इसी स्टोरेज में आता हूँ, क्योंकि भाई यहाँ पे थोड़ा एमओ एमओ चाहिए था मुझे, एमओ और बैग जैसे मुझे यहाँ पे मिलते हैं। और डायरेक्ट मैं इसकी स्क्वाड पर रश कर देता हूँ और इसकी स्क्वाड आसपास ही होती है। और जैसे मुझे सामने वाले घर की तरफ से साउंड आता है तो मैं इस घर पर डायरेक्ट रश कर देता हूँ। और यहाँ पे मैं बार बार बच जाता हूँ, जो ऊपर वाला बंदा यूएमपी मार रहा होता है उसकी एमओ मेरे पे बिल्कुल भी कनेक्ट नहीं होती है। और वो बंदा भाई नीचे कूद जाता है और देखना से कैसे ठिलाते हैं। तो ये लेजेंड भाई को हम काफ़ी इजीली भाई लॉबी पहुंचा देते हैं और उसके लेजेंड भाई के पास भी यूजी होती है, वो तो अच्छा भाई हमने उससे पहले ही लेजेंड भाई को मार दिया। और लेजेंड भाई का टीममेट बाहर पता नहीं क्या ही कर रहा था भाई, इसे भी काफ़ी इजीली मैंने पहुंचा दिया लॉबी। और अब देखना यहाँ पे बंदे इतने ज़्यादा है कि हर जगह से साउंड आ रहा है और इसी घर से दोबारा साउंड आ रहा है। तो इस स्क्वाड का जो लास्ट बंदा होता है उसे काफ़ी इजीली पेल देते हैं यहाँ पे। और इतने में पीछे जो एक बंदा होता है उसे मैं काफ़ी इजीली नॉक कर देता हूँ। और इसी साइड आपको इतनी तगड़ी कैंपिंग देखने को मिलेगी कि इससे तगड़ी कैंपिंग आपने कभी आज तक देखी नहीं होगी, क्योंकि मैं एक बंदे को नॉक करता हूँ, मैं समझ गया यहाँ पे अगर बंदे होंगे तो ज़्यादा से ज़्यादा उस बिल्डिंग में दो बंदे होंगे। जब मैं इस बिल्डिंग पर रश करता हूँ तो देखना यहाँ पे कितने बंदे निकलते हैं। और जैसे ही मैं ऊपर से यहाँ कूदता हूँ तब जाके मुझे स्पॉट होता है कि यहाँ पे पूरी स्क्वाड कैंप कर रही है भाई। और मैं इतने तगड़े एंगल में आया था जिसमें से एक बंदे को मैं काफ़ी इजीली नॉक कर देता हूँ और दूसरे बंदे को भी काफ़ी इजीली नॉक कर देता हूँ। और ये भाई लेट के इतना तगड़ा स्कैम करा हुआ था इनने। और जो लास्ट बंदा होता है उसे भी काफ़ी इजीली पेल लेता हूँ, बट उसके हाथ पे जब मैंने शॉर्ट गन देखी तो भाई एक टाइम के लिए मेरी फट चुकी थी, क्योंकि उसके हाथ में शॉर्ट गन थी भाई। शॉर्ट गन का फटका आपको पता ही है भाई, अच्छे अच्छों के GAMEPLAY ख़राब कर देता है भाई। तो यहाँ से मैं एम फोर उठाता हूँ और ज़्यादा कोई दिक्कत होती नहीं है मुझे। एम फोर उठाने के बाद जब मैं आगे आता हूँ तो सामने वाली बिल्डिंग पे एक बंदा भाई कैंप कर रहा होता है, देख सकते हैं। उसे काफ़ी ज़्यादा डैमेज देता हूँ, पर वो भाई बहुत तगड़ा कैंप कर रहे थे वो बंदे वहाँ पे।
और मुझे लगा कि यहाँ पे नेड आएगा तो मैं दोबारा नीचे आता हूँ और नीचे आते ही एक बंदा मेरे पे रस कर देता है। तो मैं समझ गया ये बंदा मेरे पे रस कर दिया और जो सामने बंदा है वो भी मेरे पे रस करेगा। और यही मेरे पास सबसे बढ़िया मौका था, एक को नॉक करा और दूसरा बंदा भी भाई अंधा रस करा और इससे भी काफ़ी इजीली लॉबी पहुँचा दिया। तो मुझे लगा अभी भी यहाँ पे स्क्वाड ख़त्म हो गई क्योंकि काफ़ी ज़्यादा स्क्वाडें आपस में जाके पिल गई थी। और एक बॉट और एक बंदा देख सकते हो यहाँ पे गाड़ी लेके भाग रहा है। पहले बॉट को नॉक करा और बंदे को लॉबी पहुँचाया। तो यहाँ पे देख सकते हैं बारह किल काफ़ी ठीक ठाक किल हो गए यहाँ पर। जब मैं यहाँ पे आता हूँ भाई मिल्टा में मिल्टा में मुझे एक स्क्वाड हाउस की तरफ बंदे दिखते हैं और ये दरवाज़ा भाई अचानक खुला, मैं एक टाइम के लिए डर गया कि बंदा ना निकल जाए यहाँ से। मैं आराम से भाई जा रहा था कि मैं स्पॉट ना हो पाऊँ उन्हें। और देख सकते हैं यहाँ पे दो स्क्वाडों की फाइट चल रही होती है क्योंकि बंदे भी स्क्वाड हाउस में होते हैं और जो पहाड़ी की तरफ बंदे हैं वो स्क्वाड हाउस वाले बंदे पे फायर दे रहे थे। तो मैं यहाँ पे अंधा घुस जाता हूँ। जब मैं इसे मारता हूँ तो मैं समझ जाता हूँ यहाँ पे इस स्क्वाड का एक ही बंदा है और ये स्क्वाड मेरे ऊपर चढ़ जाती है भाई, इसमें एक बंदे को नॉक डालता हूँ और भाई इसका भाई इतना तगड़ा एम पड़ता है मुझे, मैं कवर पे आता हूँ। और जैसे ही मैं कम हेल्थ का बेट देता हूँ ये बंदा भाई डायरेक्ट अंधा रस कर देता है। ये सोचता है कि भाई इसकी हेल्थ कम है तो काफ़ी इजीली पेल देगा, पर इस बंदे को मैं काफ़ी इजीली पेल के इसे लॉबी पहुँचा देता हूँ। और सिक्स एक्स मिलते ही भाई निकलते यहाँ। और यहाँ से निकलने के बाद भाई हम पहुँचते हैं यहाँ पे अपार्टमेंट की तरफ। अपार्टमेंट की तरफ बंदे होते हैं भाई, गाड़ी लेके जा रहे होते हैं। तो मैं समझ गया यहाँ पे मैं वॉर फायर देता हूँ और अपनी बग्गी छुपा लेता हूँ, तो वो बंदे मेरे पे डायरेक्ट रस करेंगे। तो इस वाले स्क्वाड को इतना तगड़ा बॉट फायर का बेट दिया मैंने और इस स्क्वाड के दो बंदे भाई चलती गाड़ी से गिरा देता हूँ। बचे हुए लास्ट बंदे को भी काफ़ी इजीली पेल देता हूँ। अब यहाँ पे मैं सोचता हूँ कि ये बंदे मुझे स्पॉट कर रहे होंगे तो मैं, मैं इन्हें चिढ़ाता हूँ थोड़ा। तो यहाँ पे एक हल्का इमोट दिखा देता हूँ इन बंदों को। इमोट दिखाते ही मैं निकलता हूँ यहाँ से क्योंकि अभी भी और बंदे ढूंढने थे। पर यहाँ पे मैं भाई अपनी बग्गी छोड़ के यूएजेड पकड़ लेता हूँ। अब जब यहाँ पे रेड जोन था तो मैं भाई कवर में जाता हूँ और यहीं पे भाई मुझे एक गाड़ी भी दिखती है। और ये बंदे की टाइमिंग इतनी ख़राब होती है कि जैसे भाई मैं अंदर पहुँचता हूँ ये भाई क्लाइंब करके चढ़ रहा होता है और इसे लॉबी पहुँचा देता हूँ। जब मैं आया था यहाँ पे ड्रॉप के लिए आया था, मैं दोबारा ड्रॉप में जाता हूँ क्योंकि रेड जोन अब हट चुका है तो अब कोई दिक्कत होगी नहीं।
अब जैसे यहाँ पे मैं ड्रॉप में आता हूँ तो मुझे बंदों का फायर आता है, पर वो बंदे मेरे पे फायर नहीं किसी और पर फायर कर रहे होते हैं। तो ये काफ़ी बढ़िया मौका होता है यहाँ पे एम के उठाने का, क्योंकि भाई एम के भाई एकदम पावरफुल गन है क्लोज रेंज के लिए। तो जैसे मैं यहाँ पे बग्गी देखता हूँ उतरते हुए तो मैं यहाँ पे इस बंदे पे रश कर देता हूँ जिसका साउंड ऊपर की तरफ से आता है, जिसे काफ़ी ज़्यादा डैमेज देता हूँ। तो इसके साथ भाई चोई बिल्ली का खेल स्टार्ट हो जाता है। तो इस बंदे को मैंने मारने के लिए कम से कम जो मेरी एम के है उसे तीसरी बार रिलोड करने जा रहा हूँ इस बंदे को मारने के लिए, क्योंकि इस बंदे को डायरेक्ट चढ़ के मैं इसलिए नहीं मारा था क्योंकि इसी बिल्डिंग के ऊपर इसका टीममेट है, अगर वो इतना तगड़ा कवर फायर देगा और मुझे ईजिली लॉबी पहुँचा सकता था। तो मैंने इसके बेट दिया इस बंदे को नॉक करके। अब वो देखना अपने टीममेट को बचाने ज़रूर आएगा और होता भी ऐसे ही। और यहाँ पे मैं टिप्स एंड ट्रिक यूज़ करके इस बंदे को लॉबी पहुँचा देता हूँ। तो यहाँ पे स्क्वाड पूरी क्लियर हो चुकी थी। अब स्क्वाड है भाई स्कूल की तरफ, और स्कूल की तरफ यहाँ पे देख सकते हैं डासिया और ग्लाइडर लेके आए हुए होते हैं बंदे। तो जैसे ही सही मौका मिलता है मैं एक बंदे को काफ़ी इजीली लॉबी पहुंचा देता हूं। और अभी भी इसके यहाँ पे दो बंदे मुझे स्पॉट हो रहे होते हैं, जिसमें से एक बंदा बिल्डिंग के ऊपर ही होता है। तो मैं ऊपर नेट मार के ट्राई करता हूँ उस बंदे को नॉक डालने का, पर जैसे वो नेट का साउंड सुनता है वो बंदा भाई वहाँ से भाग जाता है। अगर वो बंदा दो सेकंड वहाँ पे वेट करता तो भाई वो नेट में काफ़ी ईजिली आ जाता और नॉक भी हो जाता। तो मैं डायरेक्ट इस वाले स्क्वाड पर रश कर देता हूँ क्योंकि मेरे हाथ में भाई एम के थी, सबसे पावरफुल गन। तो जैसे ये बंदा बाहर की तरफ को जा रहा था भाई गंदा ही एम के मारी मैंने इसके सर पे, और ये बंदा काफ़ी इजीली नॉक हो गया और ये दीवार पे ही अटक गया। और जैसे इसका टीममेट इसे रिवाइव देने आ रहा था भाई मैंने उसे भी एक दो एम के की बुलेट उसके माथे में पेल दी। तो ये बंदा भी काफ़ी तगड़ा कवर फायर दे रहा था और ये भाई देखना मेरे ऊपर रश करता है। अगर यहाँ पे आपको प्री फायर अच्छा लगा, अगर ये प्री फायर अगर आपको अच्छा लगा तो अभी तक चैनल अगर आपने सब्सक्राइब नहीं करा तो कर देना, वीडियो को भी लाइक कर देना। तो यहाँ पे इस बंदे के पास भी एम के होती है भाई, वो तो अच्छा हुआ मैंने उसके एम के मारने से पहले मैंने खुद की एम के उसे पेल दी और लॉबी पहुँचा दिया। अब यहाँ पे बचे थे दो बंदे भाई, हर बार की तरह जब जोन पे दो बंदे या एक बंदे बचते हैं तो भाई होते कैंपर बंदे होते हैं और भाई वो निकलते ही नहीं है। तो मैं जोन की एज टू एज जाके चेक करता हूँ कि बंदे कहाँ पे है। पर जैसे मैं इस वाले घर की तरफ आता हूँ यहाँ पे मुझे बग्गी दिखती है और बग्गी के साइड में भाई बग्गी है तो बंदा भी ज़रूर आसपास ही होगा। तो जैसे यहाँ पे आता हूँ तो मुझे पीछे वाले घर की तरफ से भाई बंदा स्पॉट हो जाता है। तो मैं ये वाले घर से एंगल बनाने की कोशिश करता हूँ उस बंदे पे। जब एंगल बिल्कुल बनता भी नहीं और मैं तक खुले से जाता हूँ तो मैं समझ जाता हूँ ये बंदा है एकदम कैंपर बंदा है जो अपनी जगह से भाई फुटेज टाइप भी बिल्कुल नहीं देगा।
भाई इसलिए एम के भाई सबसे पावरफुल गन है। अगर इस बंदे के हेड ही हेड पड़े, कम से कम दो या तीन गोली में ये लॉबी पहुंच गया। वरना ये बंदा अगर मेरे पास कोई और गन होती तो ये बंदा काफ़ी इजीली लॉबी पहुंचा सकता था मुझे, पर भाई एम के पावरफुल गन। तो लास्ट बंदा भी मुझे स्पॉट हो जाता है भाई, यहाँ पे खुले में लेटा हुआ होता है और लिटरली ये बंदा मुझे इतना ज़्यादा डैमेज कर देता है, क्या बताऊँ मैं। अगर मेरे पास एम के नहीं होती तो मेरी हेल्थ देखो, हेल्थ यहाँ पे इतनी कम है और इससे भी कम हो जाती है और मैं ये चिकन डिनर हार जाता यहीं पे। तो आज की वीडियो पे इतना। अगर वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए सायोनारा।